Namaskar doston, मैं हूं गजेंद्र। दोस्तों आज का जो video है इसके अंदर मैं आपको बताऊंगा कि chhote gale ko bada kaise karte hain, चाहे गला टॉप का हो चाहे गला हो kurti का। जैसा कि मेरे पास में एक kurti है, इसका जो बैक का neck है दोस्तों बहुत छोटा है, दो ढाई इंच का है और फ्रंट का भी छोटा है। तो आज की video में आपको यही सीखने को मिलेगा कि neck को बड़ा कैसे करते हैं। तो दोस्तों video बहुत bariki से बनाऊंगा मैं, एक एक चीज़ को डिटेल में explain करूंगा। यदि आप video को पूरा देख लोगे तो आप गला बड़ा करना सीख जाओगे बहुत सिंपल तरीके से। अगर video आपको हमारी पसंद आती है तो आप हमारी video को अभी like कर दीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इसी तरह की video मैं मेरे चैनल पर बनाता रहता हूं। अब समय को वेस्ट नहीं करते हुए चलिए video शुरू करते हैं। तो दोस्तों देखिएगा, मेरे पास में एक kurti है, इसका जो फ्रंट से जो neck है इसकी डीपनेस है सिक्स इंच, ठीक है। ये देखिएगा इस तरीके से नापनी होती है हमें। और जो बैक से जो डीपनेस है दोस्तों इसकी वो है ओनली पौने दो इंच। अब किस तरीके से हम इसको बड़ा करेंगे, ये जो इसके अंदर पट्टी लगी हुई है ना फ्रंट में भी और बैक में भी, सबसे पहले मैं इनको अलग कर लूँगा। ये जो बटन लगा रखे हैं मैंने ये भी अलग करूँगा क्योंकि यहाँ से हम इसकी कटिंग करेंगे। तो दोस्तों देखिए मैं किस तरीके से अलग करता हूँ। ये जो सिलाइयाँ हैं ये आपको खोलनी है इस तरीके से। मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। इस सिलाई को मैंने इस तरीके से खोला, ये देखिएगा इस तरीके से आपको सिलाई उधेड़नी है। तो दोस्तों देखिए सिलाई मैंने खोल ली है, इस सिलाई को पूरा आगे से और पीछे से दोनों तरफ से खोल लेना है। तो दोस्तों देखिएगा मैंने पीछे से भी सिलाई खोल ली है और सामने से भी। अब क्या करना है, जो शोल्डर है इसको यहाँ से उधेड़ना है, यानी कि खोलना है, क्योंकि हमें शोल्डर को भी खोलना पड़ेगा गले की कटिंग करेंगे तो। जब तक शोल्डर नहीं खोलेंगे गले की कटिंग नहीं हो पाएगी। इस तरीके से शोल्डर जो खोलना है आपको सिर्फ यहाँ तक खोलना है, पूरे बाजू तक नहीं खोलना है जहाँ से मैंने बाजू जोड़ रखी है। अब क्या करना है, ये जो पट्टी है इसको बिल्कुल इसमें से निकाल देना है, यानी कि अलग कर देना इस तरीके से। और सेम आपको बैक से भी पट्टी को इसी तरीके से अलग करना है। पट्टियाँ अलग करने के बाद दोस्तों क्या करना है, ये जो कपड़ा देखिए इस तरीके से फोल्ड है, हमें इसको बिल्कुल इस तरीके से करना है, यानी कि इसकी अच्छी तरीके से प्रेस करनी है। दोनों गलों को मैंने प्रेस कर लिया है। अब उसके बाद क्या करना है ये देखिएगा, शोल्डर से आपको ऐसे पकड़ना है इस तरीके से। मैं पहले आपको फ्रंट वाला neck कटिंग करके दिखाता हूँ और kurti को इस तरीके से रखना है। ये देखिएगा ये बिल्कुल बराबर होने चाहिए इस तरीके से दोस्तों, देखिएगा इस तरीके से ना, ये देखिए। ठीक है दोस्तों, अभी आपको क्या करना है, जितनी भी गले की डीपनेस है उसका निशान लगाना है। इसमें जो मैं गले की डीपनेस रखूँगा यानी कि सेवन पॉइंट फाइव, ठीक है। अब सिंपली क्या करना है, जो ऊपर से हमारा जो शोल्डर में जाएगा हाफ इंच आपको वो निकाल देना है, इस तरीके से निशान लगा लेना है। और यहाँ से आपको नापना है कि ये साढ़े सात इंच कहाँ पे आएगा, ये देखिएगा यहाँ पे आएगा साढ़े सात इंच, ठीक है। इस निशान को बिल्कुल सीधा लगाना है इस तरीके से।
ये निशान जब सीधा लगाते हैं तो उसके बाद में क्या करना है ये देखिएगा, हमें गले की ब्रॉडनेस बड़ी नहीं करनी, जितनी ब्रॉडनेस है उतनी रखनी है। यहाँ पे इस तरीके से स्केल को रखना है, ये देखिए यहाँ पे इसके बिल्कुल बराबर में इस तरीके से, ये देखिए दोस्तों, ठीक है। और बिल्कुल सीधा आपको निशान लगाना है इस तरीके से, और एक निशान आपको यहाँ पे इस तरीके से लगाना है और इसमें राउंड शेप बनानी है इस तरीके से। ये देखिए दोस्तों, अब सिंपली क्या करना है, इस निशान पर हमें करना है इसकी कटिंग। तो दोस्तों देखिए, जो फ्रंट वाला नेक है इसकी कटिंग तो मैंने कर दी है, डीप हो गया है ये। और जो बैक वाला नेक है इसकी भी आपको इसी तरीके से कटिंग करनी है। Kurti को इस तरीके से रखना है, ये देखिए जैसे मैंने फ्रंट को रखा था। इस तरीके से फोल्ड करने के बाद क्या करना है, वही आपको हाफ इंच ऊपर निकाल देना है जो सिलाई में जाएगा, उसके नीचे निशान लगाना है। इसकी जो डीपनेस रखूँगा दोस्तों, मैं रखूँगा चार इंच। सिंपली चार इंच पे इस तरीके से सीधा निशान लगाना है और एक निशान आपको लगाना है इस तरीके से, और इसमें राउंड शेप देनी है, ये देखिएगा जैसे हमने बैक फ्रंट वाले गले में दी थी। ये देखिए दोस्तों, ये जो बैक का नेक है इसकी भी हमने कटिंग कर दी है, ठीक है। अब मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा कि हमने जो इसकी पहले जो पट्टियाँ निकाली थी ना दोस्तों, ये देखिए एक तो फ्रंट की थी और एक थी बैक की। जो फ्रंट वाली है ये छोटी हो गई है अब क्योंकि गला बड़ा हो गया, तो हम दूसरी पट्टी बनाएंगे। अब दूसरी पट्टी बनाने के लिए क्या करना है, हमें सेम कपड़ा चाहिए होगा। यदि आपके पास में सेम कपड़ा नहीं है तो आप उन्नीस बीस ले सकते हो। मेरे पास में भी सेम नहीं मिला मुझे, तो मैंने ये वाला कपड़ा लिया है। अब सिंपली क्या करना है, इस कपड़े में से हम उरे पट्टी की कटिंग करेंगे। पट्टी की जो चौड़ाई रहेगी दोस्तों वो रहेगी दो इंच, ठीक है। और उरे पट्टी कहते हैं किसको, मैं आपको बता देता हूँ। ये देखिए, जो ऐसे स्ट्रेच नहीं होती बिल्कुल सीधी है, और जो इस तरीके से खिंचती है वो उरेव है। तो दो इंच चौड़ी पट्टी कट करूँगा मैं, देखिए किस तरीके से करता हूँ। इस तरीके से आप जब दोनों पट्टी कटिंग कर लेते हो, एक बैक में लगाएंगे एक फ्रंट में। अब लगाने किस तरीके से दोस्तों, ये देखिए बहुत सिंपल है लगाना। ये वाली जो पट्टी है इसको इस तरीके से डबल करना है, ये देखिएगा, और इसको इसके बराबर में रखना है और हाफ इंच से भी हाफ इंच मार्जिन रखते हुए इसको राउंड में सिलाई लगा देनी है। ये सारा प्रोसीजर मैं आपको मशीन पे बताऊंगा। तो दोस्तों देखिए, ये गला है और ये मैंने उरे पट्टी की कटिंग की थी। इसको सिंपल इस तरीके से डबल फोल्ड करना है, ये देखिएगा। उसके बाद में क्या करना है, जो गला है हमारा यहाँ से शोल्डर से इसके बराबर रखना इस तरीके से, और हाफ इंच से भी आपको हाफ मार्जिन देना है इस तरीके से। ये देखिए, और ये वाली जो पट्टी है इसको इस तरीके से डबल करते हुए जाना है और गले के बिल्कुल बराबर में रखना है। और इस पट्टी को इस तरीके से खींचना नहीं है, यदि आप खींचोगे तो झोल आ जाएगा। इसको बिल्कुल हल्के हाथ से लगानी है, बिल्कुल सारे सारे गले के इस तरीके से।
अब दोस्तों ये देखिएगा, ये वाली पट्टी हमने लगा ली है। अब हम इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और यहाँ पे किनारे पे सिलाई लगाएंगे, लेकिन नीचे मार्जिन ज़्यादा है, इस तरीके से फोल्ड करेंगे तो धागे निकलेंगे। इस मार्जिन को हल्का सा कम कर देना है। इस तरीके से एक किनारे पे सिलाई लगाएंगे। ये देखिए दोस्तों, पट्टी तो मैंने लगा ली है। अब क्या करना है, ये वाली जो पट्टी है इसको ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करना है और यहाँ से बिल्कुल सीधी सिलाई लगानी है। यदि आपको यहाँ से सिलाई लगाने में प्रॉब्लम होती है तो सिंपल क्या करना है, ये देखिए इस पट्टी को उल्टा करके भी सिलाई लगा सकते हो आप, यानी कि उल्टे की तरफ से। ये देखिए उल्टे की तरफ से आप लगाओगे तो सिलाई बिल्कुल राउंड में लगेगी। अंदर की तरफ फोल्ड करना है और ऐसे सिलाई लगाते जाना है। तो दोस्तों देखिएगा, पट्टी में मैंने सिलाई लगा दी है, हमारा फ्रंट का गला बनकर कंप्लीट हो गया है, सिर्फ इसे प्रेस करनी बाकी है। अब जिस तरीके से मैंने फ्रंट में पट्टी लगाई थी सेम मैं बैक में लगाऊंगा। तो दोस्तों देखिए, बैक में मैंने इस पट्टी को लगा लिया है, लेकिन मैंने इसको इस तरीके से अंदर फोल्ड नहीं किया है। मैंने क्यों नहीं किया है मैं आपको बताऊंगा। पहले मैं इसके शोल्डर जॉइंट करूंगा। यदि मैं इसको इस तरीके से फोल्ड कर दूंगा, बाद में मैं शोल्डर जोड़ूंगा तो यहाँ पे दोस्तों फिनिशिंग नहीं आ पाती है। आपको करना किस तरीके से, बहुत सिंपल है। ये देखिए गौर से समझिएगा, ये वाली जो पट्टी है मेरे अंदर फोल्ड है, इस तरीके से इसको इस तरीके से रखना है। ये देखिए जो पट्टी है हमारी एक्स्ट्रा निकली हुई है यहाँ से, इसको ऐसे करना है और इसको इस तरफ ऐसे फोल्ड करना है, ये देखिएगा, और बिल्कुल सीधी सिलाई आपको लगानी है। तो दोस्तों ये देखिए, ये यहाँ से मैंने सिलाई लगाई है, अब ये इस तरीके से हो जाएगी। तो ये यहाँ से बिल्कुल गुम हो गई है इस तरीके से। ये देखिए कितनी अच्छी इसके अंदर फिनिशिंग आई है। अब इसमें हम सीधी सिलाई लगाएंगे, लेकिन सिलाई लगाने से पहले मैं इस तरफ का जो शोल्डर है ये भी जॉइंट कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे एक बार फिर से समझिएगा, इसको मैंने ऐसे रखा पट्टी के इस तरफ, ठीक है, और इसको इस तरफ, और इसमें बिल्कुल सीधी सिलाई लगा लूँगा। ये सिलाई भी मैंने लगा ली है, ये देखिए यहाँ से ये भी गुम हो गया है। अब इसमें मैंने इस तरफ से सिलाई लगाई थी दोस्तों, लेकिन जो बैक वाला गला है इसमें मैं आपको ऊपर से सिलाई लगा के दिखाता हूँ। ये देखिए, यदि आपके पास में अनुभव है तो आप ऊपर से भी सिलाई लगा सकते हो, यदि एक्सपीरियंस कम है आपके पास में तो आप इसको उल्टा करके इस तरफ से सिलाई लगाइएगा, इससे क्या राउंड में सिलाई लगेगी। तो दोस्तों देखिएगा, बैक और फ्रंट के गले मैंने बना लिए हैं, यानी कि डीप मैंने इनको कर लिया है। ये इसका फ्रंट का गला है और ये इसका बैक का गला है। कितनी फिनिशिंग से मैंने आपको गले बड़े करना बताया है। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ video आपको बहुत पसंद आई होगी। यदि आपको हमारी video पसंद आई है तो आप हमारी video को लाइक कीजिएगा एंड ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि सिलाई से संबंधित video मैं मेरे चैनल पर डालता रहता हूँ। अब मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट video में, तब तक के लिए thank you so much.